दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आपके पास किसी भी साधना को करने के लिए या अध्यात्म की राह पे चलने के लिए ज्ञान तो है, आपको विधि तो पता है, किंतु फिर भी आपको एक सहारे की तलाश है, आपको अपने गुरु की तलाश है, या फिर आपके गुरु तो हैं किंतु अब वे फिजिकल फॉर्म में आपके साथ नहीं हैं या फिर आपसे काफी दूर रहते हैं, तो आज जो मंत्र मैं आपको बताने जा रहा हूं उस मंत्र के जप से इन सभी दुविधाओं का, इन सभी परेशानियों का हल किया जा सकता है। मैंने खुद किया है। संसार के सर्वप्रथम गुरु भगवान दत्तात्रेय, जो संपूर्ण संत समाज के आदि गुरु हैं, जिनसे दीक्षा लेकर भगवान परशुराम, राजा कार्तिवीर, भक्त प्रहलाद, महाराज यदु, भगवान शंकराचार्य, अघोरेश्वर बाबा कीनाराम, परम सिद्ध Baba Gorakhnath और ऐसी कई महान विभूतियों के आदि गुरु, जिनकी कृपा मात्र से असाध्य साधनाएं सिद्ध हो जाती हैं, जो सभी प्रकार के तंत्र, मंत्र एवं यंत्र विज्ञान के अधिपति हैं, ऐसे परम गुरु भगवान श्री दत्तात्रेय के बीज मंत्र के जाप से हम अपने जीवन में भी गुरु तत्व को या गुरु कृपा को प्राप्त कर सकते हैं। इसके पहले कि मैं आपको वह मंत्र जप की विधि बताऊं, मैं चाहता हूं कि इसी टॉपिक से रिलेटेड मैंने दो वीडियोस बनाए हैं और अगर आपने उन्हें नहीं देखा है तो पहले आप उन्हें देखें। गुरु कृपा प्राप्त करने से पहले यह समझ लेना बहुत जरूरी है कि आखिर गुरु का महत्व क्या है, और अगर हम बिना गुरु के साधना करने लगते हैं तो हमें किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इन दो सब्जेक्ट्स पे मैंने दो वीडियो बनाए हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। पहले आप इन दो वीडियो को देखें, इन्हें समझें और फिर इस मंत्र जप की विधि की शुरुआत करें। और मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर आपके जीवन में गुरु कृपा नहीं है तो इस विधि से आपके जीवन में भी गुरु तत्व आ जाएंगे। दोस्तों, इस मंत्र को किसी भी बृहस्पतिवार यानी गुरुवार के दिन शुरू करना है, या आप अन्य किसी शुभ दिन पे इसे शुरुआत कर सकते हैं। गुरुवार के दिन प्रातःकाल या फिर संध्या आरती के वक्त आप एक लाल आसन बिछा के उस पर बैठें। सामने लकड़ी के एक चौकी या फिर किसी आसन पे लाल वस्त्र बिछा के भगवान दत्तात्रेय की कोई मूर्ति या कोई तस्वीर रख के भगवान दत्तात्रेय का आवाहन करें। उनसे प्रार्थना करें कि हे प्रभु, मैं आज से आपके बीज मंत्र का जप शुरू करने जा रहा हूं। मैं आपका आवाहन करता हूं, आप इसे स्वीकार करें और दिए गए स्थान पे विराजमान हुए। इसके बाद आप भगवान दत्तात्रेय की पंच पूजा कर सकते हैं। पंच पूजा अर्थात धूप, दीप, नैवेद्य, पुष्प एवं गंध। इसके पश्चात आप एक घी का दीपक जलाएंगे और भगवान दत्तात्रेय का सबसे आसान बीज मंत्र उसका जप शुरू करेंगे। इस मंत्र को आप माला पे जपें। एक माला में 108 मन के होते हैं और एक दिन में 5 माला का जप करना है। ऐसा आप 11, 21, 41 या 51 दिन तक कर सकते हैं। और मेरी प्रार्थना है कि जिस दिन भी आप इस विधि की शुरुआत करें तो अपने जीवन की ओर, अपने आसपास, अपने माहौल जरा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि भगवान दत्तात्रेय स्मरण मात्र से संतुष्ट होते हैं। और जब आप इनके बीज मंत्रों का उच्चारण करने लगते हैं तो आपके जीवन में पहले दिन से ही आपको यह महसूस करा दिया जाता है कि जिसका आह्वान आपने किया है वह अब आपके साथ है। दोस्तों, यह मंत्र है ओम द्राम। इन दो बीजाक्षरों में इतनी शक्ति है कि ये किसी भी प्रकार के व्यक्ति के जीवन में शुभता ला सकते हैं, हमारे जीवन की कठिनाइयों को, हमारे जीवन के अंधकार को मिटा सकते हैं, क्योंकि यह परम गुरु तत्व है। अगर आप पूर्ण श्रद्धा से भगवान दत्तात्रेय के इस मंत्र विधि को 11, 21, 41 या 51 दिन तक कर लेते हैं तो उसके बाद आपके जीवन में किसी भी प्रकार से न मार्गदर्शन की कमी होगी, न गुरु तत्व की कमी होगी और न ही ज्ञान की कमी होगी। दोस्तों, अगर आप भगवान दत्तात्रेय के बारे में और जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताएं। मेरा प्रयास रहेगा कि मैं उनके बारे में और अच्छे-अच्छे वीडियोस आपके लिए बना सकूं, आपके साथ शेयर कर सकूं। इस मंत्र जप को शुरू करें, क्योंकि इसके लिए आपको किसी गुरु दीक्षा या किसी मंत्र बंधन की आवश्यकता नहीं है। आप पूर्ण सात्विक रूप से इसकी शुरुआत करें और आपके जो भी अनुभव हो वो मेरे साथ कमेंट के माध्यम से शेयर करें। आज के लिए इतना ही। जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।